यह हकीकत दास रही है तो अनूं कि इस तरह बिग्यान भी यह साबित कर चुका है कि तोड़ी सोचदा असर हाला के बोले नहीं मांची सोचा कटना है नूं और मैंनू बड़ा प्रेम करदा है उने नफरत दियां गुसे दियां करो दियां तरंगा नूं भी महसूस कीता ता प्रेम दियां तरंगा नूं भी महसूस कीता उन ज़रा गार करो तुसी अंदर बुरा सोच देओ ओधी तरंग बाहर पौदा महसूस करदा है तो जदो तुसी अंदर बुरा सोच दे हो ओधिया तरंगाजनिया बाहर तई हुई चीज महसूस कर दी है तो अड़ा शरीर ते ओला किया सरूंदा होए क्योंकि निकल दी तो अड़ा शरीर चुई है महात्मा बुद्ध ने भी बड़ी प्यारी का लगई है महात्मा बुद्ध केंदे किसे नू तकलीफ देन वास्ते यानि अपने मंच सोच रखनी के मैं किसे नू तकलीफ देनी है दुख देना है किसे नू परशान करना है या किसे दा बुरा करना है तो केंदे किसे नू तकलीफ देन वाली सोच अपनी अंदर रखनी है इसी तरह है कि ऑपने अंदर बुरी सोच ना रखो गधिया अपने अदर ऊपने अपने अंदर रखो तो अधे श्रीरनु तो अदे श्रीर दिया कोशिकामा रही है नहीं लोगे अंदरों निकल रही है तो इन्हों साथ कमरे ने रोशन करदा है पर दिनु रोशनी देन लगें इनु आप भी घरम थुना पेंदा है क्योंकि रोशनी है जो होके गुझर दी है दूजे नुगर्मी कट लगेगी इनु घरमी ज्यादा लगेगी इसी पर दूजे तक बुराई पुजानी चांदे हो दूज्य दा भुरा करना चांदे हो दूज्य दा काट पहुंच नहीं है तो आटी बॉडी दे हो असर जादा होना है जो समझा रहे हैं पता भी लग रहे हैं नहीं कोशिश है कि अनू क्लियरली असानी ना दसिये तांगे तो इस समझे पाऊं के सारी गल तो आटे अंदर दी है एक गल करके दिखना कर दीमी यह तो आटे को पिंपल हो जावे को फिस्टे बोडी दे किसे भी और दो कि ठीक हो बेगा मतलो समुछ हम धी जो ना आकर जी पेंदी है वेस्टे पिंपल हो जावे पिंपल यानि कोई फिंसी कोई पोढ़ा हो जावे साथन मोच्तुरा हो च और अपने अंदर पावना दो पहले दो चेक करो क्योंके फोडे फिंसियां जा जिसम दे खारिश जहूंदे ज़्यादा असार उदो होंदे जो ऐसी किसे वास्ते अंदर नफरत गुसा लेके बैठे होंदे नफरत नफरत नुखिया जानस बाहत ज़ जानोंदे और जीधर अंदर जाधा हुंदी येधर ज्यादा नफरत हुदी है याद रखो ओदे अंदर कैंसर हूं दे चांस बहुत ज़्यादा हो जांदे है बलाड कैंसर हूं दे चांस उनू बहुत ज़्यादा हो जांदे है जे तुसी किसे नफरत ही करी जांदे हो मिनू इनना भी नफरत है मिनू इनना भी नफरत है ता नफरत करन वाले जीव दे अंदर कैंसर हूं दे साथे श्रीयर कुर दें। दॉक्टर ब्रूस लिपटन ने, रिसर्च खरके एठेश्या से, फिर सारी दुनिया ने जाने हैं, किसाठा खरीयर प्याह किए फ़जार कुर्वल्जा है। किन्हें किरोब साथ वड़ प्याह हुदा, और प्रोड शेल तो पनिया है और कैंसर पता कि नूगेंदे है कैंसर एक ओभी मारी है क्योंकि साथे शरीर देज़े सेल है एक दूजे नहीं मिलके चल दे एक दूजे ला साथ दिन दे यह एक कोई तकलीफ आंदी दूजे सेल नूँ ठीक करना शुरू कर दें दे जदा समझ बांद हो जाएगा उंगली ठीक हो जाएगी और तुसी कोई दूआई नहीं लाई कोशनी कीता के ना ठीक कीता ओ तो आटी बॉडी दे अंदर अमीनुटी पावर है शरीर नूँ ठीक करना वली शक्ती है और सेला दे अंदर है और अपने आप बॉडी नू रिपेर कर दें तो छोटा जब फोड़ा हो गया हुन जित्ते साथी बॉडी नूदी रिपेर करनी हुन दी सैड़े सेला ने पर उते हुन की हुंदा है और सैड़े सेल नूँ ठीक करने भी जाए उल्टा उनु ज्यादा खतम करना शुरू कर देंदे यानि आपस में लड़ना शुरू कर जिने भुरे हुन दे है क्योंकि सेल ना अंतर नेट भी और पॉडिटेव भी है जदा तुछी बैटरी ता सैल देख दो नेक पासे प्लस वनिया हुन दा एक पासे माइन वनिया हुन इसी तरह हुन की हुन दा है तो आटे सैल एक दुझे दा साथ देना बंद कर देंदे की ज़िए हल्प करना बंद कर देंदे है वापस वेच लड़ना शुरू कर देंदे है इसले कि आज अंदा कैंसर दी कोई दुआई नहीं है कैंसर लास्ट सेज दे पोंचा भी ठीक नहीं हुनता कारण की है दुझे दे के भी और की कर दे है कि सैल दुआरा अपने पर पेर कर पर जब सैले ही सैल नो खाना शुरू कर देंदे है या तो कोई दुआ होना ठीक और एस सैल ना अंदर क्वाल्टी आंदी कितो है नफरत करने एक दुझे ना लड़न दी एक खूपी सैल अंदर आंदी कितो है एक उदो आंदे है जब बार बार ऐसी अपने मांच एक नफरत करनी शुरू कर देंदे है और फिर साथा श्रीर किना खतम होना शुरू हो जानदा है इसलिए जिनना ज्यादा तुसी प्यार करूंगे एक दुझे ना ज्यादा तुसी खोश रहूंगे ता याद रखना खोश रहन वाला एक दुझे दी हल्प करन वाला एक दुझ तो अनुपर पूर करके पेजना है। हुझ तुसी ये समझ लो कि अगर तुआ डेफिंसी है ना आकड़ पही होई है तो ये शानत होके बेजो, रिलेक्स होके बैठना तो लगा लो, पुर सीथे रिलेक्स होके बेजो और दो मंझ मह्सूस करो, मैंकिसरे नफरत करताए। मेरे मंझ किसे वास्ते गुसा है। ये याद आवे हो है। अवे को मैंने माफ कि शियरे है। मैं अद्थे ना प्रेयम करता रहा है ज़िसे अड़ाइ उन्हारे करता है। मेरे Insinizi पर भी प्रेयम है। तोसी अपनी सोच नो नफरत तो हटा के प्रेम लेंदा, क्रोथ तो हटा के शान्तिवा लेंदा, जिते तोड़ी सोच बदली, तोड़ी श्रीर दी एनरजी, नेगिटव तो पॉजिटेव हो गई, बुरी तो अच्छी हो गई, जदो अच्छी हो गई, तो अच्छी एनरजी हमेशा जो बुरा है ना साथी बॉडी दे अंदर उन्हों ठी करना शुरू कर देंदा है यह जमा के देखिए उसे सर्फ सिर नह लाओ लो कि कुछ चीजां करके देख देख दें तो फिर पता लगदा है जा तो पता लग रिसरचा हुंदी है कोशे क्योंकि साइंटिस्ट जिदनल तो अड़ा जीवन अनन्द में हो सके जदा ही कई वार्द से आना के बिग्यान रिसर्च कर रहा है कि मंगल दे उपर जीवन है या नहीं मंगल ग्रैद जीवन है या नहीं बिग्यान रिसर्च कर रहा है और फकीर रिसर्च कर रहा है कि साड़े जीवन जो मंगल है याने, साथे जीवंच खुशियां है याने क्योंकि मंगल ते जीवंच पता लगिया तो शैद इंसान उन्ना फाइदा नी होएगा पर साथा मंगल किता हो सकता है साथे जीवंच खुशियां किता हा सक दिया है अगर बंदेन उए पता लागे तो पूरा सुसार खुशियाना पर पूर हो सकता है समझाने साथ इसलिए अपने जीवंच तलाश करो कि मेरे जीवंच मंगल यानि सुख शांती है या नहीं क्योंकि यह ता मतलब की हुंता है सब ठीक है अब कुश बदिया है कुशल मंगल या जा कि अधिक है इसी तरह चेक करो अगर मेरे अंदर कोई प्रावलम है अगर अपने मानिक ते विश्वाश रखना है तो नाले अपने आपने तो टोलना है कि मेरे अंदर कोई नफरत था नी कोई क्रोध था नी एनू दूर करा क्योंकि जटो नफरत वद्धी जान दी ता मालिक दिया रहमता दूर हुंदिया चलिया जान दी है तो नफरत कटदी चलिया जान दी है क्रोध कटदा चला जान दा है प्रेम पैदा हुंदा चला जान दा है शांती पैदा हुंदी चलिया जान दी तो रहत दिया रहमता सड़ मालिक निया, रहमता नो ऐसी, हांसिल कर सकतें हैं. तो गाल चल रहें सी, फकीरां नी, के फकीरां ना संत्रियां ना बाग सी, ऐसी संत्री घमा गेते, और समस्य ले, किन्ग, और रेंज, की नाम है हो दे, सुमिझ देख ने, फर ऐसी घमा जग 아니야, संत्रियां दावाग सी फकीरां दाओ ज़िए बाग नू पानी दिन्दे सी पोद्धियां दे इकोल जांदे सी तो अब दा लेंदे लेंदे जांदे सी और जिद्धा अंतस्या कि जिद्धे रापदा नाम होवे, उत्यों चीजदा असर को शोर हो जानता है उनके दे उनना दे बाग दे विट जदो औरंज लग दे सी, तो बड़े मिठे लग दे सी इनने टेस्टरी हुंदे सी, के पूरे बजार चो तुसी बड़िया तो बड़िया भी औरंज खरीद लो, संत्रे खरीद लो, तो उस वाजनी हुंदा सी, जो फकीरां दे, बाग दे संत्रे ना हुंदा सी एक दिन उस नगर दे राजा नू पता लगा, नगर दे राजा नू पता लगा, क्योंके राजा संत्रे ना बड़ा शुकीन सी, संत्रे खाने या रस पीना, तो एक वार किसे आदमी ने राजे नू दसिया, के माराज तुसी बजारों, बड़िया तो बड़िया संत्रे मग खांगे खांदे हो और एक वार देखें आए लोगी स्वाविदूनि देस नतर नज मनष्वां किसे इंदर ही ना को कहने है न के मिठास ना हर चीज अंदर हुं दी है बबाप फ्रीद ने चाहत खणड़ नुवात गुर्ड़ मक्यों मज्य दुद सब बस्ता मिठीए मरभण कि चकर भी मिठी कंड़ी मिठी गुड़ी मिठी शेहर भी मिठा पर जेडि मिठा तो मेरे यार्दे नाम अंदर अना मेरे प्रमात्मा अंदर ना है तक ना हो सकती क्योंकि उता मुखाबला किसने की कार ले나 भलो समे द्योग ने काहीं तब मिया मुहमुद वक्ष् layout ने बड़ी प्यारी काल गई है के चंगी सूरत ते आशिक हुना एक आधी बढ़ी आई चंगी सूरत ते आशिक हुना और एक आधी बढ़ी आई इशक कर तू उस सोने न ओग जिसने शकल बनाई है जड़ा गहर करो वो आप यहां इस श्ड़ आशक ते दे जाए कि चीजना नहीं उनु बना नाले होदे मालिक लग इसकर इसले चंगी सूरत ते आशिक हुना एक आदी बड़ी आई इनु बड़ी गालना समझ जो के जिने सूरता देखके इसक कर दे आ है उनना इश्क बदल दा रहना है कि आ सूरत चंगी लगी इनना हो गया सुरत चंगी लगी उनना हो गया सूरता बदल दिया है ता उनना इश्क भी बदल जांता है पर केंदे इश्क करना है ता के नहां करना है ओही दा सरे एत्यमिया मुहम्मद बख्षे के चंगी सूरत ते आशिक होना एक आदी बढ़ियाई आशिक बन तू उस सोने दा जिसने शकल बनाई के आशिक बनना तो ओ सोने दा बन ओ सचे रप दा बन ओ मालिक परमात्म प्रभू दा बन जिसने सारे शकला बनाया है क्योंकि इंसान दिया शकला बदल दिया रहन दिया है पर ओही एक कैसा है जड़ा ना कदी बदलिया तो ना कदी बदलना है इंसान दिया बदल दिया या नहीं बच्पन चे कोई शोर होन दिया है जवानी ची को शोर हुंदी है बुरापे चल कह देओ को शोर हुंदी है बज़र्ग बैठे तुसी उने जवानी दी फोटो देखो तुसी करना बाब बज़र्ग को पड़े सुने हुंदे से वोलो समय से होक नहीं पर जिदा जिदा उँपर टली उदा उदा स्किन बाल चिटे होगे स्किन अपने आपे टली होंगी चली गई वो सुन्दरता कि थे गई यादि शकला बदल दिया है पर शकला नू बनान वाला जो मालिक है उना बदले आया ता ना ही उसने बदलना है जदो उदे नाले से इश्क कर दे हैं तब फिर साठी बड़ी आई है फिर बड़ी आई की है कि मैं अपने मालिक नाल दुनिया नू बनान वाले नालत प्यार कर रही है उदे नाल मैं इश्क कर रही है जिना सारे संसार नू रचया है जिना फुला अंदर रंग परिया है फुला अंदर मिठास परिया है गन्य अंदर रस परिया है जिना इनने रंग पिरंगे सनुजोबी संसार दे उपर पदारत में धर आ रहे हैं जिने सारे पदारत रंग पिरंगे सुंदर तो सुंदर बनाए वो इश्कता ओदे नड़ हो गया वो आप किना सुना होए गया जिना ओधी सुन्दर्ता देख लई फिर ओधे बरापरता होड़के सुन्दर्ता होई नहीं सकती यहीं कल बापा फृरीद कहने यह कि शक्कर खाला है गोड खाला है मिसरी खाला है शैद खाला है तु पहमा दुनिया ये सारीय मिठीया चीजां खाला है पर याद रख जेड़ी मिठास मेरे रबदे ना अंदर है और मिठास किसे चीज आधी नहीं है यह इशारे हुंदे और फकीरां दे संत्रे या वगे यारवल तो तुसी भी देखूंगे तो अड़े जीवन दा रासा ही बदल जाएगा जिते हर वेले आज तकलीफा दुख परिशानियां है ओथे तो अड़े जीवन खुशी सोक शांती अनंदाना शुरू हो जेगा क्योंकि तुसी और दे वैठ दे तुर्दे फिर दे अपने प्रमातमानों देखना चांद है तक हैं ना एक इश्क धिया अखनाल जो जो भी देखे इश्क धिया अखनाल प्यार चाहें और जिड़ा प्यार आंदा है फिर बुले शाग कें देऊ इश्कति अखनार जो वी देखे और रब यार्नू मनने कि इश्क तिए अखनार जोवी देखे ओ रभ यारनु ऑपनने की यार्दा रुटवा जहनन जो अखा तो अन्य और देखो बुल्लेग्साथी केंदे मुल्ले शाया कहने यार दा रुत्वावी ओही समय सकते हैं जेना अंदर इहुंदा है इश्क हुंदा है इश्क दी अखनाल जो भी देखे और अब यार नू बने इधा दरा गौर करना इंसान मुझे देना प्यार हो जान दो बंदा जेना ने मेरा रभ यह लेला ना मजनू होया सी ता मजनू ने की किया लेला ही मेरा अल्ला है हमें देख नहीं केंदेने के मुला मिलेया मुला ने किया मजनू की दिवाना फिर दा पर ला इल्हा इल्ला के एक कोई अल्ला है एक कोई खुदा है पर ता मजनू ने की पड़िया ला इल्हा लेला हो केंदा इक कोई है स्भ'do जिख एिकार नवाद्रिंग एकाइए च्नी शुरू हो जानदीए कि नहीं आपने जुझापदी दीओ जित्थो बंदेनू जेदेना इश्क हो जान्दा उधे अंदर चल्क में नी शुरू हो जान्दी है साही दा किया जिन प्रेम कियो ते नहीं प्रभु पायो अंदर प्रेम होना जुरूरी है क्योंके प्रेम ही सान उस मंजल तक लेके जान्दा है इसलिए प्रेम सच्चा हुना चाहिदा है प्रेम दे अंदर कोई लालच नहीं हुना चाहिदा प्रेम दे अंदर कोई स्वारत नहीं हुना चाहिदा क्या जान्दा है ना कि लालच नाल यो यारी लावे कदी तोड़ना चड़ दे कि जड़े लाल चनल यारी लांदे हो कदी तोड़नी चाड़ती तोड़ता मतलब कदी मंजलते नहीं पहुंच दी बोलो समय देखने इसलिए चादर लीरो लीर मुहम्मद जो कंड़ियां में चाड़ दे कहें है हैं वह चातर फट के लीरो लीर हो जानती है मुहम्मद मियां बख्ष कहा रही है ईड़ी कंडिया रजा वेजी चातर आड जावे नगा इसले इसलें लालच ना रड़ा इश्क सचा हुए हँ जो साहीता केंदे है वो खुदा हमको नहीं छोड़ता हमारे लाखों गुना कवीरा होने पर ओ प्रमात्मा साथे बड़े बड़े गुनाहा नू देखके भी छड़ता नहीं है समय द्योक ने और हम छोड़ देते हैं अपने मालिक खुदा को अपनी एक मुराद ना पूरी होने पर और ऐसी छड़के वे जानदे हैं अपने रबनू साथी एक मुराद पूरी ना होए तैसी छड़ देन रबनू ता रब कदी नहीं छड़ता साथे गुनाहा नू देखके वो इन्ना प्रेम करदा है साथे इसलेग समझना जरा सारिया कि इश्क दी अखनल जो भी देखे ओ रब यार नू मने ओ की यार दा रुत्वा जानन बुले आ जो अखा तो अन्ने बुले केंदे उनन नू यार दे रुत्वे दा की पता जे ने अखा ते परदा प्या होया है जो कि जदा दसिया कि जे मजनुम इश्क दे अंदर लेला अंदरो अल्ला नदर आ सकदा है ता फिर कि एक मुरीद नू एक तालिव नू एक गुरु सिखनू अपने गुरु मुर्शद अंदरो रब नदर नहीं आ सकदा जालता इश्क दी है जालता मुहबबत दी है इसलएए ये प्रमात्मा नो देखना है न ता फिर अपने दर इश्क दी अख पैदा करो प्रेम दी अख पैदा करो दुनिया दे चश्मेता बहुत लांदे हैं ऐसी आप ओंपनी दा चश्मा लाना है आप ओंपनी दा चश्मा लाना देखो जच लाग नहीं जान दे हैं ना कई विरा शोर उमाच कली कली एनक चके लाके देख देख दे हैं तो याद रखो एनक किसे मर जी कॉमपनी दी लालो हुन जला गार करना बंदा कभी में आप बड़ी तो बड़ी कॉमपनी दी एनक लाली एनक किसे मर जी कॉमपनी लालो हुना दुनिया उद्दा दी दिसनी है जदा तो अड़ा मन नहीं सोच है पर जदो तुसी इश्क दी एनक अपनी अक्ते लालोंगे तो फिर दुनिया तो अनू उद्दा नजर आएगी इद्दा कि हर शेय अंदर ही तो अनू और प्रमातमदी चलक मिलनी शुरू हो जाएग क्योंकि इश्क दी अखनाल देखके यसी अपने रबदा दिदार कर सकते हैं दर्शन कर सकते हैं इसलिए अपने अदर इश्क पैदा करिए इदर गल चल रही सी फकीर दी के फकीर दे बाग देविच जो फर्सी बड़े मिठे सी जो बादशा ने सुनिया तब बादशा केंदा कोई नी आज जही शामनू मैं सेर करदा करदा फकीर दे बाग जाउंगा नले बाग देखके आउंगा नले फर्काउंगा उन केंदे शाम होई दरवार दी समापती होई तब बादशा अपने कोई सेंका दे नल सेर करदा करदा उद्दर चला गए जिते फकीर दा बाग सी उन जदो फकीरा ने बाग जो पहुँचिया देखिया आज कि फर्ला नल पेड परे होई आज बादशा देखके बड़ा खुश है देखन के रंग तो बड़ी इन दी बख जाई है, रंग बड़ा गुरा है बादशाय जाके बैठा फकीर ने भी देख्या कि बाद शुचा अया है तो जो फकीर दे को ₹ी फकीर ने लुगये this इसले कि में नू कुष्टखा नू दोण जो कीमत कहूंगे मैं धेंड़नो तियार है को Canada बादशाय के ले मी कп मैं तो मैं देन नू तियार है फकीर अंदर गए फकीरा ने कुछ फल तोड़के थालच रखे बादिशाह नू दिते बादिशाह रास्ता कटना अखा है थे पर फल में पेश करना है ये खाओ तो से अज़ ने फटाफ़ फल छिले जदो बादिशाह ने खाता तब पहली घतली खांदे ये पहला टुकड़ा खांदे बादिशाह नू ता अधना होया अखा बंद हो यह ना टेस्टी ना स्वादिश्ट आज तक मैं हजारे किन्नू संत्रे खाते और इज खाते पर आस टेस्ट अधना स्वाद कदी नहीं आया देखते हैं तो छार फल रखे हो इसी चारी फल बादिशा खा गया है और उन्हें फकीर नू किया कि होर मिल सकते हैं फकीर के ज़रूर फकीर जदो अंदर गया लैंडवास थे बादिशाह ने मंच की आया इनने मिठे स्वादिश नुफाल ह इना फलाते थे मेरा अधिकार है क्यों हुका नुफाल देखे बाद है नियत जड़ी है तो बदल गईना अच्छा फलाद की फलाता बाद ये ता मेरे आधी कार्चुना चाहीदा है येसलिए आदा ने फकीर नू येते ही फकीर आएगा मैं कह देना है याता प्यार ना बेच दे निता मैं जवर्दस्ती कभजा कर लेना है तो कि बादशादी नजर के कोई चीज पसंद आगी ता कि ना रोक सकना है उनू बादशादी सोच मंदर ए आगया कि जाता फकीर प्यार ना बेच दे नहीं ता मैं कभजा कर लेना है इतने फकीर दुवारा फ़र लेके आए सबस्क्राइब कीजिए सर्वसंचा दरवार कांटिया श्रीफ चैनल को और बेल आइकन दबाएए मालक जी के लेटेस्ट सरसंग की वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए जै हर दानी जै हर कानी जै हर कानी जै हर तक दूल कि वी कि थी लिए कि झाल झाल